हाय, I'm Avani Arya और आप देख रहे हैं Nagpur News Bulletin. आइए नजर डालते हैं दिन भर की कुछ खबरों पर। मंगलवार 10 जनवरी को Nagpur एयरपोर्ट पर मुंबई से आए पैसेंजर के पास से पेस्ट के रूप में बनाए हुए 68.6 लाख रुपीस का 1.236 किलो सोना जब्त किया गया। सीक्रेट जानकारी के आधार पर कार्रवाई की गई। आरोपी का नाम अब्दुल रकीब है, वो कर्नाटक का है, लेकिन वो फिलहाल मुंबई के मीरा रोड में रहता है। गोवा एयर कंपनी के 82601 फ्लाइट में वो मुंबई से Nagpur पहुंचा था। इन्वेस्टिगेशन में उसके पास से तीन नामों के तीन आधार कार्ड मिले। आरोपी ने बताया कि शुरुआत में सोना विदेश से मुंबई में लाया और उसके बाद Nagpur में लाया। Nagpur में एक व्यक्ति को ये देना था। मुंबई में सोना किसने दिया और Nagpur में किसको देना था, इस बारे में उसे कुछ भी पता नहीं, ऐसी जानकारी उसने दी है। सेंट्रल जीएसटी डिपार्टमेंट के कमिश्नर अभय कुमार ने बताया कि आरोपी जब Nagpur पहुंचा तो कस्टम ऑफिसर्स ने इन्वेस्टिगेशन के लिए उसे हिरासत में लिया। इन्वेस्टिगेशन के दौरान पाया गया कि प्लास्टिक से कवर दो पैकेट्स अंडरगारमेंट्स में उसने छुपाए थे, जिसका वजन 1.236 केजीज है। Nagpur डिवीजन के principal chief commissioner of central GST के रामचंद्र संकला और कमिश्नर अभय कुमार के लीडरशिप में ये कार्रवाई की गई। इस कार्रवाई में Nagpur कस्टम्स के एयर इंटेलिजेंस यूनिट के additional commissioner Piyush Bhati, superintendent Vijay Sundar, Deepak Sontakke और अविनाश पराते शामिल रहे। मंगलवार 10 जनवरी को गिट्टी खदान में एक 63 इयर्स के व्यक्ति ने एक 20 साल की लड़की पर ब्लेड से हमला करके उसको जख्मी कर दिया। लड़की की कंप्लेन पर पुलिस ने आरोपी प्रकाश जाम्भुलकर को गिरफ्तार किया है। पुलिस की जानकारी के मुताबिक आरोपी टेलरिंग का काम करता है और हमेशा शराब पीकर गाली गलौज करता था। जब लड़की ने गाली गलौज करने से मना किया तो आरोपी ने उस पर ब्लेड से हमला कर दिया। इस मामले में पुलिस आगे की इन्वेस्टिगेशन कर रही है। पिछले कई दिनों से भाजपा नेताओं के बीच Nagpur डिवीजन टीचर इलेक्शन के उम्मीदवार किसे बनाया जाए, इस पर विचार किया जा रहा था। आखिरकार बुधवार 11 जनवरी को इस पर मोहर लगाई गई है। दो बार के टीचर एमएलए नागो गानार को एक बार और मौका दिया गया। बुधवार को भाजपा ने यह जानकारी ट्वीट करके दी। ऐसी चर्चा जोरों पर थी कि इस बार भाजपा किसी नए चेहरे को मौका देगी, लेकिन आखिर में नागो गानार को उम्मीदवारी दी गई। जानकारी के मुताबिक गानार कल यानी गुरुवार बारह तारीख को अपना एप्लीकेशन भरेंगे। गुरुवार 11 जनवरी को king cobra organisation youth force के फाउंडर अरविंद कुमार रतूड़ी ने फीमेल डॉग और उसके बच्चों को जानलेवा नायलॉन मांझे से बचाया। जानकारी के मुताबिक गुरुवार को सुबह 10 बजे के आसपास सामाजिक कार्यकर्ता और नायलॉन मांझे के खिलाफ लड़ाई लड़ने वाले अरविंद कुमार रतूड़ी मांझे की पब्लिक अवेयरनेस कैंपेन के लिए सक्करदरा परिसर की स्कूल्स में और कॉलेजेस में जा रहे थे। उतने में ही उन्हें सुदामपुरी उमरेड रोड पर एक लावारिस जख्मी हालत में फीमेल डॉग भटकते हुए दिखाई दी। रतूड़ी ने अपनी गाड़ी रोककर पास की दुकान से बिस्किट के कुछ पैकेट साथ लेकर उस जख्मी फीमेल डॉग को आवाज देकर उसका पीछा किया, लेकिन डॉग वही पास में एक अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग में घुस गई। रतूड़ी पीछे पीछे उस डॉग को ढूंढते हुए उस बिल्डिंग में घुस गए और उन्हें यहाँ उसके पांच नन्हे बच्चे दिखाई दिए जो कि आपस में नायलॉन मांझे में उलझे हुए थे। रतूड़ी ने बड़ी सावधानी से उस घातक मांझे को बच्चों से अलग करके उन्हें जख्मी होकर मरने से बचाया। उस फीमेल डॉग के शरीर पर उलझकर वो मांझा बच्चों तक पहुंच गया था और उस मांझे से फीमेल डॉग बुरी तरह से इंजर्ड हो गई थी।
गर्दन, छाती, पीठ और पांवों को बुरी तरह से मांझे ने जख्मी कर दिया था। रतूड़ी ने जख्मी डॉग को प्राइमरी हेल्थ केयर देकर डॉग और बच्चों के खाने पीने की व्यवस्था की। रतूड़ी ने लोगों से अपील की कि जानलेवा नायलॉन मांझे का पब्लिक बॉयकॉट करें। उन्होंने ये भी अपील की है कि अगर किसी को भी कहीं जख्मी लावारिस हालात में एनिमल्स और बर्ड्स या इंसान मिलता है तो रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए संपर्क करें। पिछले कई दिनों से ठंड और कोहरा छाने की वजह से इसका सीधा असर ट्रेन्स पर पड़ रहा है। जानकारी के मुताबिक पिछले पांच दिनों में 33 ट्रेन्स के टाइम टेबल पर असर हुआ है। एक घंटे से लेकर तो छह घंटे तक ट्रेन्स लेट चल रही हैं। ट्रेन्स के लेट होने की वजह से पैसेंजर्स को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दूसरे शहरों में जाने वाले पैसेंजर्स को वेटिंग रूम में जगह नहीं मिलने के कारण उन्हें रेलवे स्टेशन पर कहीं पर भी बैठा हुआ देखा जा सकता है। इस वीडियो के प्रोड्यूसर हैं विक्रांत शांडिल्या, स्क्रिप्ट लिखी है शमानंद तायड़े ने और कैमरा के पीछे हैं नितिन मानकर। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे नई न्यूज बुलेटिन के साथ।
Nation Next, news hub for new India.